असलाम आलेकुम मैं हूँ रभिया और आप देख रही हैं मेरा यूट्यूब चैनल कीचिन विद रभिया तो आज हम बना रहे हैं स्पेशल लीमू पानी वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें वी पीनी ली है मैंने 1 1-2 cup आप अपने टेस्ट के हिसाप से कम या जादा कर सकते हैं नमक लिया है मैंने 1-1 पिंच यहां मैंने काला नमक लिया है 1-1 पिंच काला नमक हमारे जूस के फ्रेवर को मजीद इन्हांस करेगा मिंट के मैंने स्टेम्स लिया है 5-6 अदर आइस क्यू से चार अदर इसके स्लाइस निकाल लेंगे और बाकी हम स्क्वीज कर लेंगे इस तरह के मैंने स्लाइस निकाल ले हैं अब मैंने एक जग लिया है इसमें डालेंगे हम पानी एक कप हाफ कप मैं चीनी शामिल कर रही हूं और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो इसमें चीनी हमारी अच्छी तरह डिजॉल्व नहीं होगी इसलिए रूम टमप्रेचर पे जो पानी होता है आप वह इस्तमाल कीजेगा एक दफा चीनी अच चीनी हमारी अच्छी तरह मिक्स हो गई है अब मैं इसमें शामिल कर रही हूं नमक हाफ टी स्पून मैंने लिया है वन पिंच मैं इसमें काला नमक शामिल कर रही हूं अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें लीमू स्क्वीज कर लेंगे दो अध़त मैंने लीमू लिये हैं तक्रीबन वन थर्ड कप लीमू का रस्ता वो मैंने इसमें शामिल किया है अच्छी तरह हम इसमें मिक्स कर लेंगे और इसमें मजीद पाने शामिल कर देंगे और मिक्स कर लेंगे लीमू पानी हमारा त्यार है अब हम इसे ग्लास में निकाल लेते हैं पहले हम ग्लास में आइस क्यूब प्षाल लेंगे इसके बाद हमने जो शर्बत बनाया है वो इसमें डाल देंगे और जो हमने पुलीनी के स्टैंस लिये थे वो इसमें डाल देंगे तो त्यार है हमारा बहुत ही मज़े का लीमू पानी आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा यूं तो लीमू अपने अंदर बेशमार खासित रगता है और माहिरीन के मताबिक इसका इत्माल हम मुक्तित तरीकों से कर सकते हैं मैं आपके साथ इसके चंद बेनिफिट्स डिसकस करूंगी ये हमारी जिसम के अंदरूनी निजाम को मजबूत बनाता है सुबा बगैर कुछ खाई पिए एक कप गरम पानी में अगर हम लीमू मुला कर पिएंगे तो ये हमारे जिसम को साफ करता है लीमू जिसम के मुदाप्ति निजाम को भी मजबूत करता है ये हमारी घजा को हजम करने के लिए बहुत मुफीद है और एक और बात जो आप लोगों में से बहुत कम लोग जानते होंगे लीमू के कत्रे अगर कटे हुए सेव पर डाल दे तो ये बहुत देर तक ताजा रहते हैं और सेव का कलर भी ब्राउन नहीं होता लीमू के चिलकों से धान साफ करने से धान दट की शिकायात नहीं होती वजन कम करने के लिए लीमू का रस दो चमच एक ग्लास पाने में मिलाकर नेहार मूं इस्तमाल करें दो हफते के मुसलसर इस्तमाल से वजन में काफी तबदिल ली आएगी लीमू में सबसे ज़्यादा वाइटिमन सी मुझूद हता है इसलिए आप इसका इस्तमाल जरूर कीजिए वैसे भी आजखल गर्मियों का सीजन है तो आप लीमू पानी बना कर इस्तमाल करें यह आपकी सहत के लिए बहुत मुफीद है आपको हमारी लीमू पानी की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें शेयर करें चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे इंशाला मिलते हैं नेक्स्ट रीडियो में एक नई रस्पी के साथ अला आपीस